आज मैं किस मूँ से इंकार करूँ, कोई कसर है गये बताओ पूर्व पीम चौधरी चरंड सिंग को भारत रतन मिलने के साथ ही भाजपा और रालोत के बीच लोकसभा चुनाव में गडबंधन पर भी मोहर लग गई है R&D के अध्यक्ष जैन चौधरी ने खुद इस बात की पुष्टी की है उन्होंने गडबंधन को लेकर मीडिया के सवालों पर कहा कि अब भी कोई कसर रहती है आज मैं किस मूँ से आपके सवालों को इंकार करूँ खबर ये भी है कि भाजपा के साथ लोगसभाद चुनाव में सीटों पर भी डील हो चुकी है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भाजपा ने तरत्व ने जैन चौधरी को बाकपत और बिजनौर लोगसभाद सीटों का ओफर दिया है महिगेंदर में सरकार बनने पर मंत्रीपद का भी प्रस्ताव रखा गया है लगाई गई और उसका नाम बदला गया चौधी चरन सिंग्जी के लिए नाम से आज वो एरपोर्ट है ये दिन ये पल बार-बार नहीं आते और इस जैशन में सब लोग शामिट है जो मैं इतनी बड़ी बढ़ाई दे रहा हूं पदानमंदी जी ने आज वो फैसला लिया जो साबित करता है कि देश के मोल भावना चर्प्र को समझते हैं चौधी चरन सिंग्जी के हर एक अनुवाई की दिल को जीतने का काम आज मोदीजी ने किया है मैं अपनी एक भी ट्वीट डिलीट नहीं करूंगा जिस समय पे मेरी भावना होती है उस अनुरूप परिसीतियों के अनुरूप के अपनी बात रखता हूं मैं कहता हूं रादनीति में जो वीपक्ष बात कहता है उसे भूल जाना चाहिए तो सरकार बात रखती है उसे याद रखना चाहिए क эфф… एसे मैं अगराव सीटों के बारे समीं रभी है क्या लिए साथ कर ले तो ना में किसी परानमंत्री या सरकार में शामिल लोगों के साथ बैठ के करूँआ, बीजीपी के किसी विक्ति के साथ नी करूँआ, आज तमान को धनवार दिने हैं राश्री लोग दल और भाजपा पहले भी 2009 के आम चुनाव में साथ मिलकर चुनाव लड़ चुके हैं और अब फिर से दोनों दल साथ हाएं, यूपी की राजनीती को समझने वाले मानते हैं कि RLD जाटो की पार्टी कहलाती है, लेकिन बिरादरी का बड़ा वोट भाजपा को ही मिलता रहा है इसके अलावा दूसरी जाटियों के वोट इसलिए RLD को नहीं मिलते क्योंकि उसे जाटो की पार्टी माना जाता है, ऐसे में वो दो तरफा नुकसान झेल रही थी अब भाजपा के साथ आने पर RLD जाट वोट बटने से भी रोक सकेगी, इसके अलावा भाजपा के हिस्से के वोट भी मिल पाएंगे भले ही समाजवादी पार्टी से डील में उसे साथ सीटे मिल रही थी, लेकिन उसके लिए भाजपा के मुकाबले जीतना मुश्किल था अब भाजपा से भले ही दो सीटे मिल रही हैं लेकिन दोनों पर उसके जीत की पक्की दाविदारी होगी इसलिहाद से जैन चौधरी का ये गडबंधन का फैसला स्मार्ट मूव कहा जा सकता है, फिर भाजपा ने चौधरी चरण सिंग को सम्मान दे कर गडबंधन के लिए मजबूत जमीन तयार कर दी है